So hey viewers welcome back to channel. तो आज आपको वॉइस स्टोरी फिर से मिलने वाली है, क्योंकि तुम्हारे भाई को जुकाम है, सबूत मिल गया। सो आज के वीडियो में हम देखने वाले एक ऐसे tunnel के बारे में जहाँ पर जिसके अंदर जाना तो अलाउ है, लेकिन उसमें से कोई बाहर निकल नहीं पाता। अब ऐसा क्या था इस tunnel में, ये सब हमें आगे चल के इस मूवी में पता चलेगा। सो मूवी के स्टार्टिंग में हम एक लेडी को देखते हैं जो कि एक इंसान से लिफ्ट लेते हुए कहीं जा रही थी, और यहाँ पर हम देखते कि ये इंसान बहुत ही सीधा साधा दिख रहा था, लेकिन ये सब बिल्कुल नहीं था। और तभी हम देखते कि उस लड़की को पता चलता है कि सीट के पीछे किसी ने डेड बॉडी रखा हुआ है, और तभी वो कंफर्म करने के लिए अपने हाथों को पीछे करती है और वो समझ जाती है कि कुछ तो गड़बड़ है। और तभी हम देखते हैं उस इंसान को जो कि समझ जाता है कि उस लड़की को अब पता चल गया मेरे बारे में सब। और तभी हम देखते कि वो गाड़ी को अचानक से रोकता है और गाड़ी में रखे सामान से उसको बुरी तरीके से मार देता है। यहाँ पर इसने ये सब क्यों किया और वो डेड बॉडी किसकी थी, ये सब हम व्यूअर्स को बताया नहीं जाता है। और इसी के साथ सीन कट जाता है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कुछ लोगों को जो कि बस से travelling कर रहे थे। यहाँ पर हम देखते कि इनको रेडियो के थ्रू पता चलता है कि आगे वाले रास्ते में किसी का एक्सीडेंट हुआ है, मतलब कि इन्हें आगे चल के बहुत ही ट्रैफिक मिलने वाला था। और तभी हम देखते कि traffic jam से बचने के लिए ये सब मिलकर डिसाइड करते कि हम एक शॉर्टकट से जाएंगे। और तभी हम देखते कि बस का ड्राइवर बस को टर्न करते हुए एक जंगल के रास्ते में चले जाता है। इसके बाद हम देखते कि उन लोगों के रास्ते में वही tunnel आता है जो कि एक मिस्टीरियस tunnel था। यहाँ पर हम देखते कि ये लोग बिना सोचे समझे उस tunnel के अंदर चले जाते और कुछ देर बाद हम देखते कि एक आदमी अचानक से इनके बस के सामने आ जाता है जो कि लिफ्ट मांगते हुए बस में चढ़ जाता है। अब ये आदमी कौन था और क्या कर रहा था इस tunnel में, ये सब हमें आगे चल के पता चलने वाला है। कुछ देर बाद ये लोग नोटिस करते हैं कि ये tunnel तो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा था, मतलब कि ड्राइवर अस्सी की स्पीड से बस को चला रहा था, फिर भी इस tunnel का एग्जिट दूर दूर तक नहीं दिख रहा था। अब फाइनली ये लोग परेशान होकर डिसाइड करते हैं कि हम सभी को बस को रिवर्स लेके पीछे की ओर जाना चाहिए, क्योंकि इसका एंड तो कहीं दिख रहा नहीं था, लेकिन इसके स्टार्टिंग पॉइंट से हम बाहर निकल सकते हैं। और तभी हम देखते हैं कि बस का ड्राइवर यू टर्न करके पीछे की ओर जाने लगता है, लेकिन यहाँ पर कंडीशन अब नर्वस होते जा रही थी, मतलब कि पिछले आधे घंटे से वो ड्राइवर बस को चला रहा था, लेकिन फिर भी इस tunnel का स्टार्टिंग पॉइंट इन्हें दूर दूर तक नहीं दिखता है। और तभी हम देखते हैं उनमें से एक लेडी को एक फोन मिलता है जो कि नीचे गिरा हुआ था, और यहाँ पर ये लेडी देख के शौक हो जाती है और सभी को बताते हुए कहती है कि मैंने इस फोन को tunnel के स्टार्टिंग में गुस्से में फेंका था जो कि मुझे इधर मिला, मतलब कि कुछ तो गड़बड़ है इस tunnel में। और ये सुनने के बाद कुछ लोग काफी सीरियस हो जाते हैं और डिसाइड करते हैं कि हम में से दो आदमी एक रस्सी को लेके आगे बढ़ेगा जिसकी डोरी को ही हम में से एक इधर पकड़ के रखेगा। और तभी हम देखते कि प्लान के मुताबिक उनमें से दो आदमी उसी डोरी को पकड़ते हुए आगे बढ़ते और कुछ देर बाद चलने के बाद हम देखते कि इनमें से एक को नीचे जमीन में गिरा हुआ एक वायर मिलता है, मतलब कि जो ट्रिक ये लोग यूज कर रहे थे वो पहले भी किसी ने यूज किया है। और तभी हम देखते कि उन लोगों का रस्सी का डोर भी खत्म हो गया था, तो वो लोग इस वायर को ज्वाइन करते हुए आगे बढ़ते और तभी हम देखते कि ये सब भी शौक हो जाते हैं, मतलब कि जहाँ से ये लोग ने स्टार्ट किया था वो लोग घुमा फिरा के उधर ही आगे थे। और तभी हम देखते कि वो लोग को विश्वास नहीं होता अपनी आंखों में, सो इसलिए कंफर्म करने के लिए उनमें से एक आदमी जो कि रस्सी पकड़ा था वो जोर से रस्सी को खींचता है, जिसका रिएक्शन होते हुए हम दूसरी ओर देखते हैं। मतलब ये लोग यहाँ पर समझ जाते कि इस tunnel में हमने आके बहुत ही बड़ी गलती की। और तभी हम देखते कि सभी लोग आपस में एक दूसरे को ब्लेम करना चालू हो जाते हैं, जहाँ पर हम देखते कि ये लोग फाइनली डिसाइड करते हैं कि हमें इसके आगे जाने की जरूरत नहीं, हम इधर ही रुकेंगे जब तक हमारे जैसे कोई आ ना जाए। इसके बाद हम देखते कि वहाँ पर सभी लोग बस में रखे हुए खाने के सामान को आपस में इक्वली डिवाइड कर लेते और एक दूसरे को अपना इंट्रोडक्शन देना चालू कर देते हैं। लेकिन यहाँ पर हम व्यूअर्स को उस इंसान के बारे में जानना जो कि अचानक से बस में चढ़ा था। तभी हम देखते कि उनमें से एक लड़की बोलती है, आखिर ये खाना भी कोई खाना मैं नहीं खाने वाली। इसके बाद हम देखते कि उसे छोड़ के बाकी सभी खाने को आपस में बांट लेते। नेक्स्ट सीन में हम देखते कि बस से निकल के कुछ लोग रास्ते को ढूंढने के लिए चल पड़ते और बाकी के लोग बस के अंदर मजे से सो रहे थे। और तभी हम देखते कि रास्ता नहीं मिलने की वजह से वो लोग वापस बस की ओर आ जाते, जहाँ पर ये लोग ये देख के शौक हो जाते कि बस में तो काफी धूल जम चुकी थी, जैसे कि बस काफी सालों से इधर बंद है। इसके बाद हम देखते कि वो तुरंत बस को चालू करने के लिए बस के अंदर जाते, लेकिन यहाँ पर हम देखते कि इतनी कोशिश करने के बाद भी बस चालू होती नहीं, मतलब कि उसका इंजन अचानक से बहुत ही पुराना हो गया था। अब ऐसा कैसे हुआ वो सब हमें आगे चल के पता चलेगा। और इसी के साथ हम देखते कि उनके पास जो खाने की चीज थी वो सभी एक्सपायर हो चुकी थी। और तभी हम देखते कि अचानक से उस tunnel के सभी लाइट अपने आप बंद हो जाते हैं। और इसी के साथ हम देखते कि उनमें से एक को कोई इंसान मारकर अपने साथ घसीटते हुए लेके जा रहा था। और तभी ये लोग टॉर्च ऑन करके उस जमीन में लगे हुए ब्लड को फॉलो करते हुए आगे बढ़ते। तभी ये लोग देखते कि उस tunnel के अंदर एक दरवाजा था जो कि बिना सोचे समझे ये लोग तोड़कर अंदर चले जाते। अब इनके साथ आगे क्या होने वाला इनको जरा सी भी भनक नहीं थी। अंदर आने के बाद ये लोग को दिख रहा था कि ये तो किसी का पर्सनल रूम है। और तभी उनको पता चलता है कि जो भी इंसान इधर रहता है वो जरूर साइको है, क्योंकि यहाँ पर हम देखते हैं कि वो साइको ने ह्यूमन के बॉडी पार्ट को एक बॉटल में प्रिजर्व करके रखा था। यहाँ पर हम देखते हैं कि तभी उन लोगों को उस tunnel का मैप दिखाई देता है जिसकी हेल्प से वो लोग उस रूम से बाहर निकलते हैं। तभी ये लोग देखते हैं कि ये लोग उसी जगह पहुंच गए थे जहाँ से ये लोगों ने स्टार्ट किया था। तभी यहाँ पर हम देखते कि ये लोगों का खाना पूरी तरीके से खत्म हो गया था, इसलिए उनमें से एक आदमी सभी खाने को अपनी ओर जब्त कर लेता है। और तभी ड्राइवर को ये देख के बहुत ही गुस्सा आता है। और तभी हम देखते हैं कि ड्राइवर उसे गन पॉइंट में रखते हुए कहता है कि चुपचाप तू सभी खाना मुझे दे दे वरना तू डायरेक्ट ऊपर जाएगा। जहाँ पर हम देखते हैं कि वो इंसान डर के मारे उसे सभी खाना दे देता है। और तभी हम देखते हैं कि ड्राइवर सभी खाने को लेकर बस के अंदर चुपचाप चले जाता है। अब कुछ देर बाद हम देखते हैं कि उस लड़की को भूख लगना स्टार्ट हो गई थी जो कि नौटंकी कर रही थी कि मुझे ये खाना नहीं खाना है। और तभी हम देखते कि वो बस के पास जाती है खाने को मांगने के लिए, जहाँ पर हम देखते कि जैसे तैसे रिक्वेस्ट करने के बाद वो ड्राइवर इसे खाना दे देता है और वो मजे से खाना चालू कर देती है। यहाँ पर हम देखते हैं उसी इंसान को जो कि स्टार्टिंग में सभी खाने को जब्त किया था, वो लड़की को देख के इसका भी मन करता है कुछ खाने के लिए। और तभी हम देखते कि वो खाना चुराने के लिए बस की ओर जाता है चोरी चुपके, और वो खाना उसे मिल भी जाता है। जहाँ पर हम देखते कि ड्राइवर इसे खाते हुए देख लेता है। और तभी हम देखते कि दोनों के बीच में लड़ाई स्टार्ट हो जाती है। और तभी हम देखते कि मौके का फायदा उठाते हुए कोई ड्राइवर के पेट में रॉड घुसा देता है, जहाँ पर हम देखते कि उसकी आवाज सुन के बाकी सभी लोग भाग कर आते हैं। और तभी हम देखते कि वो लड़की और वो इंसान एक दूसरे को ब्लेम करना चालू कर देते हैं और इसी के साथ हम देखते हैं कि इनमें से दो की मौत हो गई है और कुछ देर झगड़ा करने के बाद ये लोग डिसाइड करते हैं कि इसे छोड़ के आगे बढ़ने का। इसके बाद हम देखते हैं कि ये लोग इस डेड बॉडी को छोड़ के आगे जाते हैं और तभी हम देखते हैं कि उन लोगों को एक और दरवाजा दिखाई देता है। सो इसके आगे जो मैं समझाने जा रहा हूँ वो जरा ध्यान से सुनना, क्योंकि इसके आगे का सीन बहुत ही कंफ्यूजन टाइप होने वाला है, जहाँ पर हम देखते हैं कि ये लोग उसी दरवाजे के अंदर चले जाते हैं। लेकिन यहाँ पर ये लोग ये देख के शौक हो जाते हैं कि ये लोग उसी टाइम में पहुंच गए थे जहाँ पर ड्राइवर ने सभी का खाना छीनने के लिए गन पॉइंट किया था। लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं कि इसका जस्ट उल्टा हो रहा था, मतलब कि इस बार वो ड्राइवर के बदले वो इंसान था जो कि चुपके से खाना खा रहा था। और तभी हम देखते हैं कि वो इंसान एक के ऊपर फायर कर देता है और तभी हम देखते हैं कि उसकी तुरंत मौत हो जाती है। और तभी हम देखते हैं कि इसके बाद वो आदमी एक और की जान ले लेता है। मतलब यहाँ पर हमें फ्यूचर की पॉसिबिलिटी बताया जा रहा था जो कि रियलिटी में कन्वर्ट हो रहा था, मतलब कि वो लोगों की मौत असली में हो चुकी थी। इसके बाद हम देखते हैं कि इसका मन अभी भरा नहीं होता है और तभी हम देखते हैं वो उसी लड़की को मारने जाता है जो कि नौटंकी करी थी खाने में। लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं कि वो लड़की आसानी से मरती नहीं, मतलब कि वो एक तलवार को उसके पेट में घुसा देती है। और तभी हम देखते हैं इनमें से बहुत लोग रियल में मर चुके थे। यहाँ पर फ्यूचर पॉसिबिलिटी कैसे रियलिटी में कन्वर्ट हो रही थी ये सब हम व्यूअर्स को समझाया नहीं जाता। अब जो भी बचे हुए थे वो दूसरे दरवाजे की ओर जाते, जहाँ पर हम देखते कि पूरी सीनरी वापस से चेंज हो गई थी। मतलब कि इस बार वो लड़की के पास गन था जो कि उनमें से एक इंसान को गन पॉइंट करते हुए कहती है कि तू ही है ना वो जो कि ये सब कर रहा है और इसलिए तो अपने घर में बार बार टाइम को देखता है। और तभी हम देखते हैं कि अचानक से वो लड़की को पीछे से कोई मार देता है। यहाँ पर वो लड़की को किसने मारा था और क्यों मारा था ये सब हम व्यूअर्स को बताया नहीं जाता है। मतलब कि इसका क्या राज था वो सब हमें आगे चल के पता चलने वाला है। इसके बाद हम व्यूअर्स देखते कि अब बचे हुए थे बस तीन ही लोग जो कि अगले दरवाजे की ओर जा रहे थे और इनमें हम देखते कि वो आदमी भी बचा हुआ था जो कि अचानक से बस के अंदर चढ़ा था। तभी हम देखते कि अचानक से उनमें से एक लेडी अचानक से रुककर वो आदमी को चाकू से मार देती है और तभी हम व्यूअर्स को इसके घड़ी में टाइम दिखाया जाता है जो कि बस बारह सेकंड बचे हुए थे। और तभी हम देखते हैं कि इसी के साथ सीन कट हो जाता है। नेक्स्ट सीन में हम इस इंसान को हॉस्पिटल में देखते हैं और इसके बाद में हम वही क्रिमिनल को देखते हैं जो कि स्टार्टिंग के सीन में वो लेडी का मर्डर किया था। और तभी यहाँ पर हम व्यूअर्स को पूरे सस्पेंस के बारे में रिवील किया जाता है। यहाँ पर हम देखते हैं कि ये साइको क्रिमिनल किसी को किडनैप करते हुए भाग रहा था जिसके पीछे पुलिस ऑफिसर पड़े हुए थे। तभी अचानक से उसका एक्सीडेंट हो जाता है जिसके वजह से वो कोमा में चले जाता है। और तभी हम देखते हैं कि वही आदमी जो कि स्टार्टिंग में बस में चढ़ा था वो एक पुलिस ऑफिसर था, मतलब कि इसकी बीवी का ही किडनैप करके वो क्रिमिनल भाग रहा था। और तभी हम देखते हैं कि वो ऑफिसर मेडिकल हेल्प की वजह से उस क्रिमिनल के दिमाग में जाता है ताकि वो अपनी वाइफ के बारे में पता कर सके। और इसके बाद हम देखते हैं कि वो वापस से उसी क्रिमिनल के दिमाग में जाता है जहाँ पर हम देखते हैं कि उसे फाइनली वो क्रिमिनल मिल जाता है। यहाँ पर वो ऑफिसर से पूछता है कि प्लीज मुझे बता दो मेरी वाइफ किधर है। तभी हम देखते हैं कि वो क्रिमिनल रिप्लाई में कहता है कि सभी को अपना अपना पड़ा है लेकिन कोई मेरे बारे में सोचता नहीं है। अब जैसे कि वो ऑफिसर उस क्रिमिनल के इमेजिनेशन वर्ल्ड में था और तभी हम देखते हैं कि वो किलर अचानक से वापस से सीनरी चेंज कर देता है जहाँ पर वो किलर ऑफिसर को स्टार्टिंग से सब कुछ दिखाता है। और तभी हम देखते हैं कि वो क्रिमिनल वापस से माइंड गेम खेलता है, मतलब कि इस बार वो ऑफिसर के रूप में आ जाता है और कहता है कि मुझे सब कुछ पता है कि तुम मेरे दिमाग के अंदर घुसे हो। तभी हम व्यूअर्स को पता चलता है कि ये ऑफिसर गलती कर दिया था इसके दिमाग के अंदर वापस आके। तभी हम देखते हैं कि वो ऑफिसर खुद को शूट कर लेता है उसके इमेजिनरी वर्ल्ड में, जिसके साथ ही साथ वो क्रिमिनल भी धीरे धीरे गायब हो जाता है। अब इसके बाद हम देखते हैं कि वो क्रिमिनल होश में आ जाता है, लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं कि वो ऑफिसर अब भी सपने में अटका हुआ था। तभी हम देखते हैं कि बाकी का ऑफिसर उसी क्रिमिनल से उसकी वाइफ का पता पूछते हैं, जहाँ पर हम देखते हैं कि वो ऑफिसर के वाइफ का पता बता देता है। और तभी हम देखते हैं कि पुलिस ऑफिसर उस लेडी को ढूंढ भी लेती है, जो कि वही सपने में अटके ऑफिसर की वाइफ थी। यहाँ पर हमें पता चलता है कि जो कि स्टार्टिंग में हमें देखा था tunnel, वो सभी इमेजिनरी वर्ल्ड था इस क्रिमिनल के माइंड का। और तभी हम व्यूअर्स को उसी ऑफिसर के बारे में बताया जाता है जो कि सपने में अटक गया था। यहाँ पर हम देखते हैं कि वो वापस बस के सामने आके लिफ्ट मांगता है, मतलब कि वही स्टार्टिंग का स्टोरी रिपीट होता है। और इसी के साथ हम देखते हैं कि मूवी एंड हो जाती है। और अगर मेरे पर्सनल रिव्यू की बात किया जाए तो ये मूवी काफी कॉम्प्लिकेट थी, क्योंकि इस मूवी को दो बार देखने के बाद समझ में आया पूरी स्टोरी। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।